हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज का जो हमारा पौधा है वो है गुलाब का पौधा। दोस्तों अक्टूबर का महीना खत्म हो गया है, लगभग दो से तीन दिन के बाद नवंबर शुरू हो जाएगी। और नवंबर शुरू होने के बाद ही दोस्तों हमारे जो गुलाब के जो पौधे हैं दोस्तों वो सारे फूल देना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि दोस्तों गुलाब का पौधा में फूल आते हैं सर्दियों में ही और नवंबर से सर्दियाँ शुरू हो जाती है दोस्तों। अक्टूबर से ही सर्दियाँ हल्का हल्का शुरू हो जाती है, लेकिन नवंबर से ज़्यादा लगने लगती है, जिससे हमारे पौधे भी बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ करने लगते हैं और उसमें फूल भी बहुत बढ़िया आने लगती है। तो दोस्तों आपने अपने गुलाब के पौधे की अक्टूबर में कटाई छटाई किए थे तो आपका जो गुलाब का पौधा उसमें न्यू ब्रांच आना शुरू हो गया होगा और पौधा जो है एकदम अच्छी हेल्दी हो गया होगा। तो दोस्तों अक्टूबर के लास्ट में आप अपने गुलाब के पौधे में कौन सा काम करेंगे और कौन सा खाद डालिएगा दोस्तों से नवंबर तक आपका गुलाब का पौधा जो बहुत ही अच्छा ग्रोथ हो जाए और उसमें इस तरह फूल और कलियां आने लगे। तो दोस्तों ये मेरा पौधा देख सकते हैं, कुछ दिन पहले ही मैंने इसमें मेथी दाने से बना हुआ खाद डाली थी दोस्तों, तो मेरे पौधे में काफी ज्यादा कलियां बनने लगी है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं यहाँ भी और यहाँ एक आज ये जो है दोस्तों ये वाला फूल खिल गया है। तो इस तरह से अगर आप भी अपने पौधे में ज़्यादा फूल और कलियां चाहते हैं दोस्तों और अच्छी ग्रोथ चाहते हैं तो अभी आप कौन सा खाद दीजिएगा। मेरे ये वाला पौधा भी आप देख सकते हैं दोस्तों, जिस टाइम मैं मेथी वाला खाद डाली थी उस टाइम ये पौधा जो है ग्रोथ कर रहा था, लेकिन डालने के एक दो दिन के बाद ही ये पौधा जो है देखिए बहुत सारा कलियां बना चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही सारा कलियां है, नीचे तरफ भी बहुत ज़्यादा कलियां है। लेकिन दोस्तों ये कलियां जो है अच्छे से खिले, स्वस्थ रहे और फूल जो है बड़ी बड़ी साइज में खिले। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी दोस्तों से कौन सा खाद मैं अपने पौधे में देने वाली हूँ और क्या चीज़ का स्प्रे करने वाली हूँ। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ कविता, Kavita Ki Bagiya यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि सभी जानते हैं अक्टूबर में हम लोग गुलाब के पौधे की कटिंग किए थे, उसके बाद जो हमारा पौधा है इस तरह से न्यू न्यू ग्रोथ आना चालू हो गया है और हमारा पौधा जो है दोस्तों बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ करने लगा। तो दोस्तों इस टाइम हम अपने पौधे में कौन सा खाद डालेंगे तभी जाके हमारा पौधा जो आगे जाके जो पत्ती आएगी दोस्तों वो बहुत ही सुंदर आएगी, हेल्दी आएगी और हमारे पौधे में किसी तरह का कीड़े मकोड़े या फंगस नहीं लगेगी। तो दोस्तों वो कौन सा खाद है चलिए मैं दिखाती हूँ आपको। तो दोस्तों आज हम जिस खाद का इस्तेमाल अपने पौधे में करने वाले हैं ये आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से मैं ली हुई वर्मी कंपोस्ट, ये जो आप देख रहे हैं, अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप इसके जगह पुरानी जो सूखी हुई गोबर की खाद होती है, दो साल ढाई साल पुराना, उस गोबर के खाद का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों दूसरा चीज़ हम यहाँ क्या मिलाने वाले हैं, और दूसरा चीज़ जो हम यहाँ मिलाने वाले हैं दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये है डाई अमोनियम फॉस्फेट दोस्तों, जिसे हम लोग डीएपी के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये जो डीएपी होता है इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस बहुत अच्छी मात्रा में होती है और ये हमारे पौधे की ग्रोथ को दो गुनी तेज़ी से बढ़ाता है, मिट्टी को बहुत ज़्यादा उपजाऊ बनाती है। तो इसीलिए दोस्तों इसे हमें अगर अभी डालते हैं तो नवंबर तक हमारे पौधे जो है दोस्तों बहुत ही अच्छा ग्रोथ करेगा दोस्तों और हमारा पौधा जो है बहुत ही सुंदर घना होगा और उसकी जो नई नई ब्रांचें आएगी वो बहुत हेल्दी और मजबूत आएगी। तो इसीलिए दोस्तों हम यहाँ थोड़ा सा डीएपी डाल रही हूँ। और दोस्तों तीसरा जो खाद हम यहाँ मिलाने वाले हैं, ये आप देख सकते हैं, ये है दोस्तों पोटास, जिसे हम लोग पोटास के नाम से जानते हैं और इसमें दोस्तों भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है। और इसे हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इसके डालने से दोस्तों हमारे पौधे में फूल और फल की संख्या बढ़ जाती है। तो इसीलिए इसे भी हमें एक चम्मच डालना है। अभी अक्टूबर के लास्ट में अगर आप डाल देते हैं तो आपका पौधा जो है दोस्तों नवंबर के 8 से 10 तारीख तक आपके पौधे में बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाएगा और उसमें अभी न्यू न्यू ग्रोथ आ रही है छोटे छोटे टहनियाँ है, वो आपको कुछ ही दिनों में बहुत ही बढ़िया स्वस्थ और हेल्दी पौधा हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों इन तीनों को हमें वापस में मिक्स कर लेना है। इस तरह से मिक्स कर लेना है बहुत अच्छी तरह से। उसके बाद दोस्तों आप अपने पौधे में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इसका इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों इस्तेमाल करने से पहले आप पौधे की अगर घास फूस निकले हुए हैं मिट्टी में तो पौधे की मिट्टी की बहुत अच्छी तरह से गुड़ाई कर ले, उसके साफ सफाई कर ले, उसके बाद ही दोस्तों आप अपने पौधे में खाद दें। और दोस्तों इस खाद को आप तभी दीजिएगा जब आपके गमले की मिट्टी जो है हल्की हल्की से भीगी रहे, एकदम से बहुत ज़्यादा सूखी नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से मिट्टी मेरी ना ज़्यादा सूखी है ना उतनी भी ज़्यादा गीली नहीं है, एकदम खाद देने के लिए परफेक्ट है। तो ये जो खाद है दोस्तों ये हम अपने गमले में डाल रही हूँ और ये जो मेरा गमला है दोस्तों चौदह इंच का गमला है। तो चौदह इंच के गमले में दोस्तों ये जो मैंने खाद बनाया है ये सिर्फ एक ही गमले के लिए है, ये मैं वीडियो बनाने के लिए आपको बता दी हूँ, लेकिन इस रेशियो से आप अपने सभी गमले में इस खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों खाद को देने से पहले आप सारे मिट्टी को इस तरह से ऊपर की ओर उठा लीजिए। उसके बाद ही दोस्तों ये जो खाद है आप साइड साइड में इस तरह से डाल दीजिए। सारा खाद डालने के बाद दोस्तों जो हमने मिट्टी ऊपर की ओर उठा के रखे थे वो मिट्टी जो हमें नीचे की ओर कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब हमें अपने पौधे में हल्का सा पानी देना है, ज़्यादा नहीं देना है। तो हमें इसमें कौन सा पानी दे रहे हैं दोस्तों वो भी मैं वीडियो में आपको बताऊंगी। तो दोस्तों अब हमें अपने पौधे में दूसरा क्या करना है, स्प्रे। तो हमें स्प्रे करने के लिए दोस्तों सबसे पहले लेना होगा एक लीटर पानी और इस एक लीटर पानी में दोस्तों हमें क्या क्या मिलाना है वो मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। तो ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों सफ़ेद सा चीज़, ये सा चीज़ है एप्सम सॉल्ट। और ये एप्सम सॉल्ट दोस्तों हम इसलिए इस पानी में मिला रहे हैं क्योंकि इससे हमें स्प्रे भी करना है और अपने पौधों के जड़ों में भी डालना। ये जो एप्सम सॉल्ट होता है दोस्तों ये मैग्नीशियम सल्फेट के नाम से जाना जाता है और इससे हमारे पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। हमारे पौधे में जो न्यू न्यू पत्तियाँ आती है उस वो चमकदार रहती है, एकदम लाइट रहती है और हमारा पौधा जो है बहुत ही अच्छा लाइट दिखता है।
और इसमें किसी तरह के कीड़े मकोड़े नहीं लगते हैं। तो इसीलिए दोस्तों ये जो खाद है इसे हम अपने पौधे के मिट्टी में भी डालेंगे और दूसरा दोस्तों इसे हम स्प्रे भी अभी करेंगे। और दोस्तों दूसरी चीज़ जो हम इसमें मिला रहे हैं ये है दोस्तों फंगिसाइड पाउडर। ये जो हम यहाँ थोड़ा सा लिए हैं एक चुटकी जितना साफ फंगिसाइड पाउडर, और इसे भी हमें इस पानी में घोल लेना है, क्योंकि दोस्तों अभी सर्दियाँ हो रही तो इस टाइम हमारे पौधे में फंगस भी बहुत जल्दी लगती है। जो न्यू न्यू ब्रांच आते हैं उसमें फंगस पकड़ लेती है और पत्तियाँ भी खराब हो जाती है और हमारे जो न्यू ब्रांच आती है वो भी सूख जाते हैं, जल जाते हैं, उससे हमारे पौधे सूखेंगे नहीं और पत्तियाँ जो है दोस्तों खूब सुंदर चमकदार रहेगी। अब दोस्तों इसमें हम थोड़ा सा मिला रहे हैं नीम ऑयल, और ये जो नीम ऑयल है दोस्तों इसे हम घर में बनाए हैं होममेड, ये मेरा ख़रीदा हुआ नहीं है। तो ये नीम ऑयल को भी हमें मिला लेना दोस्तों, इससे हमारे पौधे में किसी तरह के कीड़े नहीं लगते हैं, जो काले काले कीड़े होते हैं वो चिपकते नहीं है और हमारे पौधे में जो कलियां बनती है वो काफ़ी अच्छा रहती है। तो इसीलिए दोस्तों हमें इस तरह का स्प्रे हफ्ते में एक बार दो बार ज़रूर करना चाहिए। और ये जो स्प्रे है दोस्तों हमेशा हमें शाम के टाइम करना चाहिए, या तो फिर दोस्तों आप सुबह के टाइम कीजिए, छः से सात बजे के अंदर कर लीजिए, तो फिर दो से तीन घंटे के अंदर ये ये जो स्प्रे है वो आसानी से सोख जाता है। तो इसलिए दोस्तों जब भी हम स्प्रे करें तो हमेशा शाम के टाइम करें। अब दोस्तों यहाँ हम तो तीनों चीज़ मिला लिए हैं। अब इन तीनों चीज़ मिलाने के बाद दोस्तों हमें यहाँ लेना है एक स्प्रे बोतल। तो ये देखिए दोस्तों मैं यहाँ एक छोटी सी स्प्रे बोतल ली हूँ और इसमें हम आधा पानी डाल देंगे। तो ये देखिए दोस्तों मैं स्प्रे बोतल में डाल ली हूँ। अब हमें अपने सभी पौधों में स्प्रे करना है दोस्तों, जितने सारे हमने गुलाब की कटिंग किए थे सभी कटिंग में हमें स्प्रे कर देना है। इस तरह से आपको स्प्रे करना है दोस्तों। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से एकदम सब में। और ये जो स्प्रे है दोस्तों आपको हफ्ते में एक बार दो बार कीजिए, पौधा आपका बहुत हेल्दी रहेगा और आपके पौधे में जो न्यू न्यू ब्रांचें आ रही है वो सारे ब्रांच बहुत अच्छी रहेगी और पत्तियाँ भी बहुत अच्छा रहेगा। और दोस्तों हमारे पौधे का ग्रोथ काफ़ी सुंदर रहता है। तो इस तरह से आपको स्प्रे कर लेना है दोस्तों। जितने भी आपके गुलाब के पौधे हैं सभी पौधे में इस तरह से स्प्रे करना है। और जो स्प्रे हमने रेडी किया था दोस्तों वो बच गया है, तो ये बचा हुआ जो स्प्रे है इसे हमें फेंकना नहीं है, अपने पौधों के जड़ों में डाल देना है इस तरह से। दोस्तों हमें अभी हर पंद्रह से बीस दिन में अपने पौधे में इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, तभी जाके हमारे पौधे में इस तरह से पत्तियां जो रहेगी किसी तरह का कीड़े मकोड़े से खाया हुआ नहीं रहेगा दोस्तों, एकदम स्वस्थ और हेल्दी रहेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल में नए आए हुए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार।